Hello friends, S S home garden के YouTube channel में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम सब अपने गार्डन में पौधे इंक्रीज़ करना चाहते हैं, लेकिन पौधे ज़रूरी नहीं कि हम हर बार ख़रीद के लगाएं, क्योंकि बहुत बार ख़रीदना हमारे पॉकेट पे थोड़ा ज़्यादा असर दिखा देता है। तो ऐसे में मैं कुछ पौधों के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्हें आप कटिंग से भी लगा सकते हैं। तो अपने पॉकेट में एक प्रूनर रखिए या एक कटर रखिए और जहाँ भी ये पौधे दिखें फटाक से इनकी ये कटिंग निकाल लीजिए, आपके पास भी उसमें का एक पौधा तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों, जो पहला पौधा आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये अरेलिया की एक वैरायटी है और उसका पौधा है। ये वेरीगेटेड भी आता है, नॉन वेरीगेटेड भी आता है। ये बहुत ही प्यारा दिखता है, मैं आपको दूर से दिखा देता हूँ। और ये कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। तो आप इस पौधे को अगर कहीं देखें तो इसकी कटिंग ला सकते हैं, छोटी सी कटिंग से ये इजीली ग्रो हो जाता है। हमारी लिस्ट का दूसरा पौधा है दोस्तों फाइकस पैंडा। फाइकस पैंडा भी फाइकस के दूसरी वैरायटीज़ की तरह कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। अगर आप बोनसाई बनाना चाहते हैं या बोनसाई प्लांट्स आपको पसंद है तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। इसे भी आपको ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं, बस इसकी कटिंग कीजिए, कोई रूटिंग हार्मोन लीजिए और इसे पहले पानी में ग्रो कर लीजिए। अगर पानी में ग्रो करने में आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप सफ़ेद बालू में इनकी कटिंग्स ग्रो कर सकते हैं। ये सभी प्लांट लवर्स के लिए कटिंग से लगाने के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। हमारी लिस्ट का तीसरा पौधा है कॉलियस। कॉलियस की पच्चीसों वैरायटीज़ आपने देखी होंगी और ये सभी वैरायटीज़ कटिंग से लग जाती हैं। ये जो आप कोलियस देख रहे हैं ये मेरा पर्सनल फेवरेट है और इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ मैं आपको दूसरे वीडियोस में दिखा चुका हूँ। तो अगर आप कटिंग से कॉलियस को लगाना चाहते हैं तो आप इजीली लगा सकते हैं। ये पौधा सामान्यतः पार्क्स वगैरह में देखने को मिल जाता है, तो आप वहाँ से इसकी कटिंग ले सकते हैं और इसकी कटिंग को आप अपने घर में लगा सकते हैं। इसका सक्सेस रेशियो लगभग 85% टू 100% है। मैंने जितनी बार इसकी कटिंग लगाई है ये सक्सेसफुल हो गई है। बस ध्यान ये रखना है कि इसमें पानी की कमी भी ना हो और बहुत ज़्यादा पानी भी ना हो। दोनों ही केसेस में पौधा ख़राब हो जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं चौथे पौधे की ओर।
तो दोस्तों, चौथे नंबर का पौधा जो आप कटिंग से लगा सकते हैं वो है हिबिस्कस। हिबिस्कस या गुड़हल की, चाहे वो देसी वैरायटी हो चाहे वो हाइब्रिड वैरायटी हो, दोनों ही कटिंग से आसानी से लग जाते हैं। ये पौधा मैंने कटिंग से लगाया था और ये आप देख रहे होंगे अभी कितना बड़ा हो चुका है। तो गुड़हल में इतनी सारी वैरायटीज़ हैं, अगर आप फ्लावरिंग प्लांट्स लगाना चाहते हैं तो गुड़हल एक अच्छा ऑप्शन है। पेट्रोल टैंक्स पे, पार्क्स में और भी बहुत सारी जगहों पे आपको ये लग, लगा हुआ मिल जाएगा। वहाँ से आप इसकी छोटी सी कटिंग, एक पेंसिल के बराबर कटिंग ले सकते हैं। पेंसिल की ही मोटाई भी हो उस कटिंग की, इस बात का ध्यान रहे, और आप उसे लगा सकते हैं। कटिंग से ये पौधा बहुत इजीली लग जाता है। हमारी लिस्ट का अगला पौधा है दोस्तों गुलदाउदी। गुलदाउदी, गुलेदाउदी, क्राइसेंथेमम या सेवंती, ये चारों इसी के ही नाम हैं। ठंडियों में इस फूल की खूबसूरती देखने ही लायक होती है। एक पेड़ में पचासों और सैकड़ों फूल भी लगते हैं। अगर ठीक तरह से इनकी पिंचिंग की गई और अच्छे फर्टिलाइज़र्स दिए गए तो इनमें ढेरों फूल लगते हैं। मैंने पूर्व की वीडियोस में बताया भी है कि एक प्लांट में आप 200, 300 यहाँ तक कि 500 तक फूल कैसे प्राप्त कर सकते हैं, मैंने उस वीडियो में दिखाया भी है। गुलदाउदी की बहुत सारी वैरायटीज़, पॉम पॉम, जायंट और ढेरों वैरायटीज़ मार्केट में अवेलेबल हैं। इसके प्लांट्स तो ज़्यादा महंगे नहीं मिलते, लेकिन अगर आपको कटिंग मिल जाए तो थोड़े भी पैसे आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। बस छोटी सी कटिंग लीजिए और उसे सफ़ेद बालू में लगा दीजिए, आपका पौधा तैयार। बात कटिंग की हो तो हम देसी गुलाब को कैसे भूल सकते हैं।
हो जाए।
देसी गुलाब सबसे ज़्यादा कटिंग से लगाया जाने वाला पौधा है। इसको लेके बहुत सारी भ्रांतियां लोगों में हैं, जैसे कि बहुत सारे लोग देसी गुलाब जो कटिंग से लगा देते हैं, उन्हें ये समझाना मुश्किल होता है कि हाइब्रिड गुलाब को कटिंग से नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि उन्हें ग्राफ्ट किया जाता है। दरअसल हाइब्रिड गुलाब में कटिंग से लगने के चांसेस पाँच परसेंट, दस परसेंट होते हैं, या किसी किसी वैरायटीज़ में ज़्यादा भी होते हैं, लेकिन देसी गुलाब आसानी से कटिंग से लग जाता है। इसमें फ्रेगरेंस तो अच्छी होती ही है, ये कम रखरखाव में भी बहुत अच्छा ग्रो करता है। जैसे कि ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, ये मैंने दो चार महीने पहले ही कटिंग से लगाया है और इसमें मैंने किसी तरह कोई फर्टिलाइज़र वगैरह नहीं दिया है। हालांकि दूसरे गुलाबों में मुझे नियमित रूप से हर हफ्ते फर्टिलाइज़र और केयर करना पड़ता है, जिसकी वीडियोज़ मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ। तो अगर आप गुलाब लगाना चाहते हैं और कहीं आपको देसी गुलाब का पौधा दिख जाए तो आप इसे कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। दोस्तों, हमारी लिस्ट का अगला पौधा है मोगरा। मोगरा जितना खूबसूरत दिखता है, इसकी खुशबू भी उतनी ही मनभावन होती है। मोगरा अगर आपने कहीं कोने में भी लगाया हुआ है तो दूर से ही इसकी खुशबू बता देती है कि कहीं पर मोगरा लगा हुआ है। और इस प्लांट को कटिंग से लगाना बहुत इजी है।
इसे भी आप चाहें तो सफ़ेद बालू में ग्रो कर सकते हैं। इसकी पेंसिल की मोटाई की कटिंग ले लें और उतनी ही बड़ी भी ले लें जितनी बड़ी एक पेंसिल होती है और इसे बालू में लगाकर छोड़ दें। थोड़ा थोड़ा उस बालू को दो दिन, तीन दिन पे हल्का हल्का मॉइस्ट करते रहें ताकि उसमें मॉइस्चर मेंटेन रहे। और आप देखेंगे कि आपके पास मोगरे का एक पौधा तैयार हो गया है। तो कटिंग से लगाने के लिए ये एक बहुत अच्छा प्लांट है। अगला प्लांट जो आप कटिंग से लगा सकते हैं दोस्तों, वो है अलमांडा। अलमांडा को कहते हैं कि कनेर से क्रॉस करके इसका बर्थ हुआ है। इसे बनाया गया है कनेर से क्रॉस करके और इसीलिए इसके फूल जो हैं वो जंबो कनेर जैसे लगते हैं, कनेर की बड़ी वैरायटी जैसे लगते हैं और इनसे थोड़ी सी कड़वी सी हल्की सी स्मेल आती है, इसलिए इसे अलमांडा कहते हैं। बादाम के नाम पर इसका नाम अलमांडा पड़ा है क्योंकि इससे बादाम जैसी कड़वी खुशबू आती है। ये कटिंग से लग जाता है और ये पौधा भी मैंने कटिंग से लगाया है। देखिए बहुत छोटा सा मैंने इस, इसे कटिंग लगाया था मैंने इसकी और इस छोटे से कटिंग को लगाने के छः महीने बाद का ये वीडियो है। छः महीने में आप इसकी ग्रोथ देखिए और इस पर फ्लावरिंग देखिए। यहाँ तक कि ऊपर आप देख रहे होंगे ढेरों बर्ड्स इसमें लगे हुए हैं और नियमित रूप से खिलता रहता है। इसके अलावा ये पॉलिनेटर्स को भी बहुत पसंद आता है। देखिए अभी भी इसमें एक तितली पॉलिनेशन के लिए लगी हुई है और अपने शहद का या अपने खाने का इंतज़ाम कर रही है। तो अगर आप कटिंग से लगाना चाहते हैं दोस्तों तो आलमांडा आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप इसे भी कटिंग से इजीली लगा सकते हैं। ये जो पौधा देख रहे हैं दोस्तों आप, ये क्रॉटन का पौधा है और इसे भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है। मैंने एक पेट्रोल टैंक से इसकी छोटी सी कटिंग लाई थी और उससे इसे ग्रो किया है। आप देख रहे होंगे कितना बढ़िया ये तीन से चार महीने में ग्रो हो गया है। तो क्रॉटन की वैसे तो बहुत सारी वैरायटीज़ हैं और सारी ही वैरायटीज़ आसानी से कटिंग के थ्रू लगाई जा सकती हैं। छोटी सी कटिंग कर लीजिए, तीन इंच, चार इंच की कटिंग कर लीजिए और पानी में डाल करके छोड़ दीजिए। उसके नीचे की जो टिप है वो पानी में डूबी रहे। कुछ दिनों पर आप पानी चेंज करते रहिए, आप देखेंगे कि उसमें रूट्स आ गई हैं। फिर आप उसे किसी अच्छे सॉइल मीडिया में जो बहुत ही पोरस हो लगा दीजिए या सफ़ेद बालू में लगा दीजिए। फिर देखिए आपके पास क्रॉटन के प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। तो कटिंग से लगाने के लिए ये एक बहुत ही खूबसूरत शो प्लांट है।
ये जो प्लांट आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं दोस्तों, ये थूजा का प्लांट है, जिसे हम मोर पंखी या विद्या रानी का पौधा कहते हैं और इसे भी कटिंग से बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। ये थोड़ा स्लो ग्रो होता है दूसरे शो प्लांट्स के मुकाबले, लेकिन ये किसी भी शेप देने के लिए या टॉपियरी बनाने के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट माना जाता है। तो इसे आप लगा सकते हैं। इसकी कटिंग कहीं से भी मिल जाए तो इस तरह का जो
वुडी स्टेम है, ये आप काट लीजिए और काट के उसे पानी में या सफ़ेद बालू में लगा दीजिए तो आपका एक पौधा तैयार हो जाएगा। हमारी लिस्ट का आखिरी पौधा है वीपिंग फिग या फाइकस, जिसे आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। इसकी आप छोटी छोटी कटिंग्स काट के और किसी भी कोकोपीट में या फिर वाइट सैंड में या रेड सैंड, कोर सैंड जो होता है उसमें लगा सकते हैं और एक महीने के अंदर इसमें बहुत अच्छी रूट्स की ग्रोथ आ जाती है। ये बहुत तेज़ी से ग्रो भी करता है। तो अगर आप इसको कहीं आपको ये मिल जाए, बहुत ही कॉमन सा प्लांट है, बहुत सारी जगहों पे आपको लगा हुआ मिल जाएगा, या पौधे लेने कभी आप नर्सरीज़ में जाइए तो वहाँ से भी आप उसकी एक कटिंग नर्सरी वाले भैया से ले सकते हैं। आ, तो आप इसे लगा सकते हैं। इसे सिर्फ आपको पानी वानी में नहीं डालना है, इसे इसे आपको सफ़ेद सैंड में लगाना है, या फिर कोकोपीट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप वाइट सैंड यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर है। और किसी शेडी एरिया में रख दीजिए, हल्का हल्का पानी देते रहिए ताकि उसका जो सैंड है वो मॉइस्ट रहे। तो आपका देख ये पौधा जो है एक महीने के अंदर आप देखेंगे कि तैयार हो गया। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए। हम कटिंग से ग्रो होने वाले पौधों की एक और लिस्ट बनाएंगे और उसका पार्ट टू लेकर के आपके सामने जल्द ही आएंगे। Thank you दोस्तों, एस एस HOME GARDEN के youtube channel पर विजिट करने के लिए आप सबका आभार।